साथियों, यूपी के किसानों को व्यापारियों उद्धमियों का तेज विकास यहां की कनेक्टिविटी पर भी निर्बर है। इसके लिए योगी जी और उनकी सरकार एक प्रकार से एक्सप्रेस गती से काम कर रही है। मुंदेल खंड एक्सप्रेस वे हो, पुर्वानचल एक्सप्रेस वे हो, या फिर प्रस्तावीत गंगा एक्सप्रेस वे। ये यूपी में कनेक्टिविटी तो बढ़ाएंगे ही रोजगार के भी अनेक अउसर तयार करने वाले। पहले एक्सप्रेस वे सिर्फ दिल्ली मुंबई जैसे बड़े-बड़े शहरों में देखने को मिलते थे अब चित्रकूट बांदा महोबा हमीरपूर जालोन और एया ऐसे ऐसे इलाके के लोग भी आधुनिक एक्सप्रेस वे का लाब उठा पाएंगे करीब 300 किलिमिटर की आधुनिक सड़क जब तैयार हो जाएगी तो आप बहुत कम समय में सीधे लखनों और दिल्ली पहुंच पाएंगे भाई और बेनों ये आधुनिक इंफासेक्टर यहां नए उद्योगों नए उद्योमों को वो विक्सित करेगा ये संयोगी है कि पिछले साल फरवरी मही जार्सी में यूपी डिफेंस कोरिडोर का सिलान्यास करने मुझे उसका सवभाग ये मिलाता है यहां आने का आउसर मिलाता और इस साल मुंदेल खंड एक्ष्प्रेश्वे का सिलान्यास हो रहा है इस साल के बजेट में यूपी डिफेंस कोरिडोर के लिए प्रावगान किया गया है इन दोनों योजनाओं का आपस में गहरा नाता है मुंदेल खंड एक्ष्प्रेश्वे से यूपी डिफेंस कोरिडोर को भी गति मिलने वाली है साथियों एक समय में ये खेत्र भारत की आजादी के क्रांती विरो को पैदा करता रहा है और आने वाले समय में ये भारत को युद्ध के साजो सामान से आत्मनिर भर बनाने वाले खेत्र के रुपे भी जाना जाएगा मुंदेल खन का एक शेत्र मेकिन इंडिया का बहुत बड़ा सेंटर बनने वाला है यहाँ बड़ा साजो सामान पूरे विश्व में निर्याद भी होगा जब यहाँ बड़ी बड़ी फैक्टरिया लगनी शुरू हो जाएगी तो आज पास के छोटे और लगुद्योगों को भी व्यापक लाब होगा यहाँ के किसानों को भी लाब होगा इस तरह रोजगार के अभुद्पुर्वाउसर यहाँ बनेंगे और हर परिवार की आए में बड़ोतरी होगी भाई और बैनों आदूरिक इंफर सेक्टर का यहाँ के परियटन उद्योग का उसको भी इसके कारण बहुत लाब होगा चित्रकुट में तो प्राकुरुतिक संद्रिय भी है और आध्यात्विक्ता का भी गहरावास है प्रभु राम के चरण जहां जहां पड़े उनको जोड़कर रामा एंड सर्कीट के रुप में विक्सित किया जा रहा है चित्रकुट इसका एक एहम पड़ाव है रामा एंड सर्कीट के दर्शन देश और दुनिया के स्रद्धालु कर सके इसके लिए रामा एंड एक्स्प्रेस नाम से विशेश ट्रेन भी चलाई जा रही है आने वाले समय में जब यहां का इंफास्टर विक्सित होगा तो यहां स्रद्धालुओं की आवाज आई भी अद्धीक होगी जिससे यहां के विवाओं को रोजगार के नए अवसर यही पर उपलब्द होंगे मुझे भी स्वास है कि चित्रकुट से बुंदेल खंड से पूरे यूपी पूरे देश की आकांच्छाओं को एक्सप्रेस रप्तार मिलेगी तब तपस्या और तेज की ये पावन भूमी नए भारत के सपनों का एक अहम केंद्र बने इसी कामना के साथ इस खेत्र के सभी नागरिकों को आप सभी को विकास योजनाओं की मैं बहुत बहुत बथाई देता हूँ